नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के जो आपके लिए बेहद लाभकारी साबित होंगी दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, अभी हम लगातार फलों के बारे में जानते आ रहे हैं दोस्तों कि किन फलों को खाने से क्या फ़ायदा होता है या फिर हम अपनी कौन-कौन सी बीमारियों को किस फल के सेवन से नष्ट कर सकते हैं या दूर कर सकते हैं, उनसे अपना बचाव कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे दोस्तों सेब की। सेब एक अच्छा टॉनिक है, सभी आयु के लोग इसे नित्य खाएं। सेब के छिलके में विटामिन अधिक होते हैं, अतः सेब छिलके के सहित ही खाएं। सुबह शाम खाली पेट सेब नित्य खाने से शरीर में स्फूर्ति रहती है, चिड़चिड़ापन दूर होकर मानसिक शक्ति बढ़ती है। सेब में विटामिन सी अधिक होता है दोस्तों। सेब खाने से पुराने असाध्य रोगों में लाभ होता है। सेब में मौलिक एसिड रहता है। यह खटाई आंतों, यकृत और मस्तिष्क के लिए उपयोगी है। इसमें फास्फोरस होता है, अर्थात जलन करने वाला पदार्थ जिसे खाने से पेट साफ होता है और आमाशय को पुष्टि प्राप्त होती है, यानी कि मजबूती मिलती है। सेब में फास्फोरस सर्वाधिक होता है, यानी कि सर्वाधिक मात्रा में होता है, जो पुट्ठों, स्नायु और मस्तिष्क के लिए बहुत ही लाभदायक है। सेब और इसका रस विटामिन एवं खनिज पदार्थों से भरपूर है दोस्तों। दो सेब के छोटे-छोटे टुकड़े काटकर उसमें आधा किलो उबला हुआ पानी डालकर रख दें। जब पानी ठंडा हो जाए तो उसे छानकर पी लें। यदि मीठे की आवश्यकता हो तो मिश्री मिलाएं। यह सेब का पौष्टिक और स्वादिष्ट शरबत है। यह शीघ्र ही रक्त में मिलकर हृदय, मस्तिष्क, यकृत और शरीर के हर एक कोष में शक्ति और स्फूर्ति पहुंचाता है। सेब का रस हृदय को शक्ति देता है। नेत्र दृष्टि तेज होती है, यानी कि आपकी आंखों की रोशनी भी अच्छी हो जाती है दोस्तों। शरीर और रक्त के विषैले दोषों को निकालकर विभिन्न रोगों को दूर करता है। दुबले पतले व्यक्तियों को हृष्ट पुष्ट बनाता है, यानी कि मजबूत बनाता है। जो लोग शक्तिशाली, स्वस्थ और जवान बने रहना चाहते हैं उनको सेब का रस अधिकाधिक हर रोज सेवन करना चाहिए दोस्तों, क्योंकि कहावत है दोस्तों, an apple a day keeps the doctor away. जी हाँ दोस्तों, एक सेब नित्य खाने से डॉक्टर की आवश्यकता नहीं पड़ती है। सेब भूखे पेट खाना अच्छा होता है। यह गर्मी, खुश्की दूर करता है। इसका मुरब्बा हृदय, रक्त, मस्तिष्क की कमजोरी हटाता है। नित्य प्रातः भूखे पेट सेब खाकर ऊपर से दूध पिया जाए तो एक दो माह में ही त्वचा का रंग निखर जाएगा। चेहरे पर लाली झलकेगी, यौन संबंधी सभी कमजोरियाँ दूर होकर जीवन में स्फूर्ति दौड़ने लगेगी। यह बहुत अच्छा टॉनिक है। मानसिक तनाव, चर्म रोग, गठिया, संधिशोथ, श्वास प्रणाली के रोगों में नित्य दो सेब खाने से लाभ होता है। सेब भोजन से पहले भूखे पेट खाने पर अधिक लाभदायक है। सेब वीर्यवर्धक भी होता है दोस्तों। जोड़ों का दर्द, पेशाब की जाँच कराने पर यदि पेशाब में अम्ल की मात्रा पाई जाए तो सेब खाना लाभदायक है। सेब खाने से जोड़ों का दर्द व गठिया में लाभ होता है। सेब उबालकर पीसकर दर्द वाली जगह पर लेप करने से भी आपको दर्द में राहत मिलेगी दोस्तों। दांत गलते हों तो अगर आपके दांत गलते हों, छेद हो, मसूढ़े फूलते हों तो खाना खाने के बाद नित्य सेब खाएँ। इससे दांत और मसूढ़े ठीक हो जाएँगे और ख़राब नहीं होंगे। यह स्फूर्तिदायक फल है। बिच्छू काटना। सेब को चटनी की तरह पीसकर जहाँ बिच्छू ने काटा हो वहाँ लेप लगाएँ, यानी कि बिच्छू का जहर आप पर असर नहीं करेगा दोस्तों, आपको आराम मिलेगा। जुकाम। दुर्बल मस्तिष्क के कारण भी सर्दी जुकाम सदा बना रहता है। ऐसे रोगियों को जुकाम की दवाओं से लाभ नहीं होता। ऐसे लोगों को जुकाम ठीक करने के लिए भोजन से पहले छिलके सहित सेब खाना चाहिए। इससे मस्तिष्क की दुर्बलता भी दूर होती है। ब्रोंकाइटिस। सर्द ऋतु में खांसी, जुकाम प्रायः होता रहता है दोस्तों। सर्दी खांसी से ब्रोंकाइटिस हो जाता है। दो सेब या नाशपाती खाने से पुरानी क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस से छुटकारा मिलता है। सेब और नाशपाती में कैंचिस नामक एंटीऑक्सीडेंट्स कंपाउंड्स पाए जाते हैं, जो फेफड़ों की कोशिकाओं को फ्री रेडिकल्स से होने वाले नुकसान से बचाने में सहायक होते हैं।
सेब, नाशपाती कच्ची ही खाना लाभप्रद है। क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस के रोगी को लंबे समय कम से कम तीन माह से खांसी चली आती है और वह कफ अधिकाधिक थूकता रहता है। यह तथ्य अमेरिकन थोरेसिक सोसाइटी ने व्यक्त किया है। सेब फेफड़ों के लिए लाभदायक है। विटामिन सी, ई एवं बीटा कैरोटीन खट्टे फलों, सेब एवं फलों के रस के साथ ही फेफड़ों का भली भांति कार्य करने का संबंध है। जो लोग सेब खाते हैं उनके फेफड़ों की क्षमता सेब नहीं खाने वालों से अधिक रहती है। इसीलिए प्रतिदिन सेब खाएं, ब्रोंकाइटिस और खांसी से राहत पाएं या ब्रोंकाइटिस और खांसी को दूर भगाएं। खांसी, पके हुए सेब का एक गिलास रस निकालकर मिश्री मिलाकर प्रातः पीते रहने से पुरानी खांसी ठीक हो जाती है दोस्तों। सूखी खांसी, जब तक खांसी रहे सेब पर काली मिर्च और मिश्री डालकर खाते रहें। गले में खरखरी चलकर आने वाली खांसी व बार बार उठने वाली खांसी में लाभ होगा। नित्य पके हुए मीठे सेब खाते रहने से सूखी खांसी में लाभ होता है। आंत्र ज्वर, आंत्र ज्वर में सेब का रस बहुत ही लाभदायक है दोस्तों। हृदय शक्तिवर्धक, सेब का मुरब्बा 15 से 20 दिन खाने से हृदय की दुर्बलता, दिल बैठना ठीक हो जाता है। उच्च रक्तचाप, उच्च रक्तचाप होने पर दो सेब नित्य खाने से लाभ होता है। उच्च रक्तचाप में सेब खाने से पेशाब अधिक व जल्दी आता है। इससे शरीर का नमक बाहर निकल जाता है, गुर्दों को आराम मिलता है। स्मरण शक्तिवर्धक, जिन व्यक्तियों के मस्तिष्क और स्नायु दुर्बल हो गए हों, विद्यार्थियों को याद नहीं रहता हो, उन्हें सेब खाना चाहिए। सेब के सेवन से नाड़ियों की शक्ति व स्मरण शक्ति बढ़ती है तथा बेहोशी, उन्माद, चिड़चिड़ापन में भी लाभ होता है। इसके लिए एक या दो सेब बिना छीले चबा चबा कर भोजन से पंद्रह मिनट पहले खाना चाहिए। अधिक प्यास, सेब का रस पानी में मिलाकर पीने से प्यास कम लगती है। जिन्हें वायु विकार हो उन्हें यह लाभदायक नहीं होगा दोस्तों। पथरी, गुर्दे और मूत्राशय में पथरियां बनती रहती हैं। ऑपरेशन करा के निकाल देने के पश्चात भी प्रायः पथरी बन जाती है। सेब का रस पीते रहने से पथरी बनना बंद हो जाता है तथा पानी बनी हुई पथरी घिस घिस कर मूत्र द्वारा बाहर आ जाती है। यह वृक्कों तथा मूत्राशय को शुद्ध करता है। गुर्दे का दर्द दूर होता है। यदि कुछ दिन केवल सेब ही खाकर रहें तो पथरी निकल जाती है। अधिक भूख लगे तो अन्य शाक या फिर फल खाएँ। बहुमूत्र, सेब खाने से रात को बार बार मूत्र जाना कम हो जाता है। सिर दर्द, सेब पर नमक व काली मिर्च लगाकर 20 से 25 दिन तक खाने से सिर दर्द में लाभ होता है। एक या दो सेब नमक व काली मिर्च लगाकर प्रातः भूखे पेट चबा चबा कर नित्य खाएँ। इसके बाद गर्म पानी या गर्म दूध पिएं। अनिद्रा, जी हाँ दोस्तों, अगर आप सेब का सेवन करते हैं तो आप अनिद्रा से छुटकारा पा जाएंगे। बच्चों के दस्त, जब बच्चों को दूध नहीं पचता हो, दूध पीते ही दस्त आ जाता हो, तो आप उनका दूध बंद करके थोड़े-थोड़े समय के बाद सेब का रस पिलाएं। ऐसा करने से उनका दस्त बंद हो जाएगा। दोस्तों, पुराने दस्तों में सेब का रस लाभदायक है। मरोड़ लगकर होने वाले बड़े लोगों के दस्तों में भी यह लाभदायक होता है। उल्टी, जी हाँ दोस्तों, सेब के रस में स्वाद के अनुसार नमक मिलाकर पीने से उल्टी होना बंद हो जाता है। गर्भावस्था की उल्टी, सेब के बीज आधा चम्मच दो कप पानी में डालकर उबालें। एक कप पानी रहने पर छानकर सुबह शाम पिएं। गर्भावस्था में होने वाली उल्टियाँ बंद हो जाएंगी। यकृत, सेब यकृत रोगों में लाभदायक है। इससे यकृत को शक्ति मिलती है। गैस, सेब का रस पाचन अंगों पर एक पतली तह चढ़ा देता है, जिससे वे संक्रमण और बदबू से बचे रहते हैं। वायु उत्पन्न होना रुक जाता है। मलाशय और निचली आंतों में दुर्गंध संक्रमण नहीं होता। सेब का रस पीने के बाद गर्म पानी पीना चाहिए। कब्ज, प्रातः भूखे पेट तथा खाना खाने के बाद शाम को एक सेब खाने से कब्ज दूर होती है। सेब का छिलका दस्तावर भी दूर होता है। कब्ज वालों को सेब को छिलके के सहित खाना चाहिए, दस्त वालों को बिना छिलके के। कृमि, दो सेब रात को सोते समय कुछ दिन कम से कम सात दिन तक खाने से कृमि मरकर मल के साथ बाहर आ जाते हैं। सेब खाने के बाद रात भर पानी न पिएं। त्वचा, सेब के रस में शहद मिलाकर नित्य दो बार चेहरे पर लगाएं। इससे सर्दी के मौसम में त्वचा की कोमलता बनी रहती है। मस्से, खट्टे सेब का रस मस्सों पर लगाने से मस्सों के छोटे छोटे टुकड़े होकर जड़ से मिट जाते हैं। शराब की आदत, सेब का रस बार बार पीने से अच्छी तरह पका हुआ एक एक सेब नित्य तीन बार खाते रहने से शराब पीने की आदत छूट जाती है। नशे के समय सेब खाने से नशा उतर जाता है। इसका रस भी पिया जा सकता है। भोजन के बाद सेब खाने से भी शराब की आदत छूट जाती है। उबले हुए तीन सेब नित्य तीन बार खाने से कुछ ही दिनों में शराब पीने की लत छूट जाती है। मानसिक रोग, कफ, खांसी या क्षमा में सेब का रस या इसका मुरब्बा लाभप्रद होता है दोस्तों। भूख न लगना, खट्टे सेब का रस एक गिलास स्वाद के अनुसार मिश्री मिलाकर कुछ दिन तक नित्य पीने से भूख अच्छी तरह लगने लगेगी। खट्टे सेब के रस में आटा गूंथकर रोटी बनाकर नित्य खाएं। एक गिलास सेब के रस में मिश्री मिलाकर पीने से भूख अच्छी लगती है। प्रातः भूखे पेट सेब खाने से भूख अच्छी लगती है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए नित्य 300 ग्राम कार्बोहाइड्रेट लेने का प्रयत्न करें। एक सेब में 21 ग्राम प्रोटीन होता है। मोटापा बढ़ाना, एक सेब काट कर रात भर चांदनी या खुले में रखें। प्रातः इस प्रकार 40 दिन तक खाएं, मोटापा बढ़ जाएगा। मलेरिया ज्वर, ज्वर में सेब खाने से ज्वर जल्दी ठीक हो जाता है। मलेरिया ज्वर आने पर आप इसका सेवन करें, आपको ज़रूर लाभ होगा। बच्चों के पेट के रोगों में नित्य सेब खिलाना लाभदायक है। मात्रा एक बार में एक से तीन सेब तक जितना खा सकें आप खाएं, इससे ज़्यादा न खाएं। सावधानी, गला बैठने पर सेब न खाएं, गाने वाले सेब न खाएं। तो इस प्रकार से देखा दोस्तों आपने कि सेब हमारी ज़िंदगी में किस प्रकार से कार्य करता है और लाभप्रद होता है। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।